जी यूनिवर्सल जी, क्या हाल है आपका?
के आप ज़रा परेशान नज़र आ रही हैं आज, कैसी हैं आप?
हेलो। मैं परेशान? मैं तो कोई परेशान नहीं होती, मैं परेशान करती हूँ, होती नहीं हूँ। जी बोलिए।
जी।
जी बोले बोले बोले, पीछे आपके बच्चों की आवाजें आ रही हैं।
जी जी। हाँ जी, हाँ जी हाँ।
जी क्या कहना चाहेंगे आज आप?
मैं वो जलेबी वलेबी नहीं बनाता, मैं जनाब सीधी सीधी बात, वो उस वक्त ऐसी बात हो गई थी गुले गुलजार से,
अरे आप जलेबी बनाते हो, आप सीधी बात कर ही ना लो।
सुने, गुले गुलजार से ऐसी बात हो गई थी, वो जलेबी बनाया तो जो ना मैं वो कंटिन्यू करना पड़ता है।
अच्छा, नहीं उसने कहा जलेबी बनाई, उसने तो सही बात करी थी। अच्छा आप बताइए, आप नीचे हिजाब के बारे में क्या बोल रहे थे?
बात मान वो बात मान वो बात मानने को नहीं है, जब भी जो ना कोई एक्सप्लेनेशन, वो बात मानने को नहीं है। अलबत्ता उनकी बात हमको मानना है तो ये क्या है, वन साइड।
नहीं, आपसे कभी हमने नहीं कहा कि आप हमारी बात मानो, सुनो, सुनते तो हम आपकी भी हैं।
हम सुनते हैं, अब हर एक की जो ना चॉइस होती है, सुनना है, सुनते हैं, लेकिन जो ना सामने वाला का कोई बात कर रहा, एक्सप्लेन कर रहा, तो एटलीस्ट 50% तो एग्री होना चाहिए,
हम्म। हम्म। नहीं नहीं, अग्री की बात नहीं है, आप सिर्फ एक वर्ड लेके बैठ गए थे उस पे, आप उसको बार बार एक वर्ड पे टोक रहे थे, हालांकि आपको पता है कि बात किस चीज में हो रही थी।
वरना बात का मज़ा क्या है।
अब हर कोई देखें, गोरा है, गोरा इंग्लिश उर्दू में बात करेगा तो वो आपका हर वर्ड तो प्रॉपरली नहीं प्रोनाउंस करेगा ना।
हाँ, नहीं, मैं उस वक्त जो ना एस्केप यानी कि जो जिस तरीके से बात कर रहे थे, तो मैं जो ना उसको अवॉइड करने के लिए वो बात बोला।
नहीं, क्यों अवॉइड करने के लिए, मगर वही तो बात है, आप क्यों उसको डिस्ट्रैक्ट कर रहे थे?
मैं जो ना
वो एक बंदा जब आपसे एक बात कर रहा है तो आप उसको क्यों बीच में तंग कर रहे हो?
मैं इसलिए बोला कि उसकी गलत मीनिंग दे रहे थे, तो ये बंदे को तो जो ना मैं एक ही वर्ड में मैं ज़रूर जो ना पकड़ूंगा, तो मैं वो उनका जो, हाँ,
नहीं मगर that's not right ना, आपको गलत मीनिंग लग रही होगी ना, it was not गलत मीनिंग आपको लग रही है क्योंकि आपका बिलीव नहीं है उस पे, हमें थोड़ी लगती है वो गलत मीनिंग।
नहीं, अब देखिए वो बंदा जो ना जहाँ भी जिस हिस्ट्री में भी जाता ना, तो वो वज़रिबुहुन्ना जो ना मारने को, बीवियों को मारने का हुक्म दे रहा है कुरान, कितना जाहिल दीन है ये, मज़हब है।
हम्म।
तो ये बात कई बार एक्सप्लेन करने के बावजूद भी मानने को तो रेडी नहीं है कि वज़रिबुहुन्ना का मतलब, वज़रिबुहुन्ना का
नहीं मगर ये तो है, मगर थिंग is ये है ना, ये लिखा हुआ है आपके कुरान में लिखा हुआ है, तो हम थोड़ी अपनी तरफ से थोड़ी बना रहे हैं।
वज़रिबुहुन्ना का माने, मैं मानता हूँ कई जो ना तर्जुमे ट्रांसलेशन वज़रिबुहुन्ना के माने मारने के जो ना कर दिए हैं, और कुरान में जो ना जहाँ पे कि आपके जो इख्तियार में आपके जो मैंने क्या बोलते ज़ेर, क्या बोलते हैं उसको, ज़ेर दस्त, यानी कि बीवियां हैं, बेटियां हैं, जिसके ऊपर आपकी जिम्मेदारी होती है, उनको मलकत कहा जाता है। वहाँ पे जो है तर्जुमा लौंडी लौंडी कर दिया जा रहा है। लौंडी तो एक गाली है,
नहीं, लौंडी है ना, लौंडी है। आप अगर उसको कहते हो कि ऐसा कोई वर्ड नहीं है, माल गनीमत में लड़कियां आती थी और उनको यूज किया जाता था।
मलकत मलकत है ना।
आप उनको कुछ भी बोल दो, आप उनको मलकियत बोल दो या आप उसको कुछ भी बोल दो, चलो कोई कुछ नहीं बोलो, मगर हमको पता है कि जब माल गनीमत में लड़कियां आती थी तो लोग उनको बांटते थे and they were used.
mall गनीमत में माल की तरह नहीं आती थी, माल गनीमत में कैदी की तरह आती थी।
तो कैसे आती थी?
तो उनकी चॉइस थी, चाहे तो वो शादी कर लें, चाहे तो वो इस्लाम कबूल कर लें, ना करें।
ना ना ना, कोई चॉइस नहीं दी जाती है। आप क्या बात कर रहे हैं, आप कहा क्या बात कर रहे हैं कि लौंडी को चॉइस दी जाती थी माले गनीमत में?
नहीं, इस्लाम इस्लाम कबूल करने की ना करने की चॉइस थी।
ये इतने किस्से लिखे हुए हैं लौंडियों के। आप उसको, वो मैं कहा ना, आप जलेबी बनाते हो। आप देखें, आप अपने दिल को तसल्ली देने के लिए कुछ भी कह लो।
देखिए, तसल्ली नहीं है, ये फैक्ट है।
नहीं, तसल्ली है ये आपको, नहीं फैक्ट नहीं है।
ये मैं जो स्टडी करा हूँ अपने मुशाहिदे से बात कर रहा हूँ। मैं सुनी सुनाई बात पे यकीन नहीं रखता।
नहीं तो आप गलत बात कर रहे हैं। नहीं, कोई किसी जो है ना, आप सुने, आप आज की बात कर रहे हो, उस जमाने में तो ह्यूमन राइट्स होते ही नहीं थे, कहाँ से ह्यूमन राइट्स की आप बात कर रहे हैं?
मैं रेफरेंस दे सकता हूँ, मगर रेफरेंस देने के लिए
आजकल तो फिर भी शायद लोग वो कर लें, मगर
ह्यूमन ह्यूमन राइट्स की बात करें तो बहुत लंबा चैप्टर है। मैं जो ना सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट वो बात कर रहा हूँ जहाँ पे कि तर्जुमा किया जा रहा है कि मारना, औरत को मारना, तो वहाँ पे तंबी बयान करने के है।
वो तो लिखा है।
वज़रिबुन्ना के वज़रिब लहू मसलन अस्हाब अल क़रिया का मतलब ये है कि उनके सामने एक किस्सा बयान कर दो। बयान करना है तो बयान करना एक जगह है और एक जगह तंबी करने के है, क्योंकि मारने से कोई बात बनती नहीं ना।
नहीं नहीं नहीं, क्यों नहीं बनती है? जब देखो कंट्रोल है, पूरा कंट्रोल करना है।
बात मारने से बिल्कुल नहीं बनती।
This is written in your books.
वो बच्चा है क्या?
आप देखें, आप उसको कितना भी वो कर लें, it is written in your book, आपके उसमें लिखा हुआ है।
एक औरत है। मैंने
अब आप उसका तर्जुमा आप कुछ भी कर लो, आप तसल्ली कर लो अपने आप को वो देकर, मगर वो सच नहीं छुपा लेगा।
अच्छा ठीक है। अब मैं जो बात बोल रहा हूँ आप उससे एग्री क्यों नहीं हो रही हैं?
मैं आपसे अग्री क्यों करूंगी? आप मुझसे अग्री नहीं कर रहे, मैं आपसे अग्री क्यों करूं? जब मुझे एक चीज दिख रही है, साफ दिख रही है सामने, तो मैं उस पर क्यों अग्री करूं?
नहीं, ये भी एक मीनिंग सही हो सकती है, इस तरह से एग्री हो सकते हैं।
नहीं, जब वो मीनिंग लिखा ही नहीं है, वो वर्ड लिखा ही नहीं है, जब लिखा हुआ है मारना, और आपके खुद के मौलवी कहते हैं कि मारना है, हाँ,
तो आप तहकीक करो ना, तहकीक करो। वो मौलवी ने तर्जुमा गलत कर दिया,
तो यानी सबने गलत, वही बात वही आ जाती है कि सबने गलत कह दिया, आपको सिर्फ सही पता है,
तफसीर इब्न कसीर भी गलत कर दिया।
तो सबने गलत कर दिया, आपको सही पता है, इसका मतलब है।
तो क्या वो क्या रसूल नबी थे? तफसीर इब्न कसीर का जो हवाला दिया जा रहा है तो क्या वो नबी रसूल थे?
नहीं थे ना, नहीं थे।
पता नहीं, नहीं होंगे I guess, I don't know.
तो उनसे गलती हो सकती है।
मगर देखिए आप अपने किस्म का इस्लाम लेकर आ गए ना यहाँ पर, हर किसी का अपने किस्म का इस्लाम है।
नहीं, मैं तहकीक से लिसानुल अरब से वो जो ना मैं वज़रिब हुन्ना वज़रिब का माने पूरी तफसील से देखा, तभी तो मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे अब अपने लिहाज से मारने का, चलो औरतों को जो ना आज़ादी मारने का जो ना लफ्ज़ कर देंगे, एक मौलवी ने तर्जुमा कर दिया, डिग्रेड करने के लिए शायद कर दिया होगा, जानते बूझते कर दिया, ना जानते हुए कर दिया होगा, तो ये ह्यूमन एरर है।
नहीं नहीं, जो चीज है वो है ना, आप उसको कहीं भी घुमा लो, जो चीज है वो है, आप उसको डिफरेंट शेप दे रहे हो उसको, क्योंकि आपने वो बोल लिया है।
अच्छा ठीक है, एक औरत भी तो तर्जुमा कर सकती थी ना,
नहीं, औरत को इजाजत ही नहीं ना किसी चीज की,
क्यों नहीं तर्जुमा कर सकती वो?
कोई नहीं, औरत को पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो औरत तर्जुमा करेगी ना, पढ़ाना लिखाना ही नहीं है आपने तो कैसे करेगी तर्जुमा?
हज़रत अली की बेटी हज़रत अली की, हाँ पढ़ा, यानी कि बालिग हर मर्द और औरत पर तालीम इल्म फ़र्ज़ है भाई।
कहाँ कहाँ फर्ज है, कहाँ फर्ज है, कहाँ लिखा है?
हदीस है, अगर चीन तक भी तुमको सफ़र करना पड़े, औरत हो या मर्द, वो सफ़र करे, हिकमत हासिल करे, इल्म हासिल करे। ये पढ़ाई तालीम में कोई रिजर्वेशन नहीं है कि औरत मर्द पढ़े औरत ना पढ़े।
अच्छा, कहाँ लिखा है ये? अच्छा, तो फिर तालिबान क्यों नहीं पढ़ने दे रहे औरतों को, क्यों क्यों मना करते हैं?
अभी तो जो ना देर ना होता तालीम जो ना अब सीधे रास्ते पे आ गए वो लोग।
नहीं नहीं, सीधे रास्ते की बात नहीं है, अभी भी बहुत सारी औरतों को पढ़ने की इजाजत नहीं है, बहुत सारी जगहों पे औरतों को पढ़ने की इजाजत नहीं है।
अभी भी वो लोग डाउटफुल है, अभी भी वो लोग डाउटफुल है कि इस मामले में क्या करें, तो उनको कोई गाइड करने वाले भी नहीं है शायद इस तरह से। और लोग जो ना आए
आप क्यों नहीं करते गाइड फिर उनको? आप एक काम क्यों नहीं करते हैं? आप हमको तो ये सिखाने आ जाते हैं, हमें बताने आ जाते हैं आपके नहीं हमारे इस्लाम में ये नहीं है वो नहीं है। आप ना अपना इस्लाम का मेकअप करते हो जैसे मैं कर रही हूँ, मगर बात यह है कि वो इस्लाम है नहीं, और जितने मिलियंस ऑफ पीपल जो फॉलो कर रहे हैं ना, वो आपका इस्लाम नहीं फॉलो करते हैं। वो फॉलो करते हैं जो तर्जुमा भी लिखा हुआ है, जो चीजें उनको मौलाना पढ़ा रहा है, और वो अपनी बीवियों को कुटते भी हैं इसी चीज पे कि लिखा हुआ है कुरान। तो आप क्यों नहीं अपना एक चैनल खोलते हो और आप फिर वहां जाके इन लोगों को असली इस्लाम सिखाओ? अगर आप कह रहे हो कि ये असली इस्लाम है, क्योंकि हम तो देख रहे हैं भाई इस्लाम के भी पता नहीं कितने सारे लोग हैं जो हर चीज को करते हैं।
फेस फेस हम तो फेसबुक पे जो ना ये काम, फेसबुक पे बहुत सा काम करके बैठे हुए हैं
तो अभी और करें ना, आपने काम किया नहीं है। नहीं, आपने कौन सा काम किया? आपने कोई काम नहीं किया अभी तक, क्योंकि अभी तक सारे मुसलमान आपकी जितनी आपने अभी यहाँ पे बातें की हैं उससे अग्री नहीं करेंगे, मुसलमान नहीं करेंगे अग्री, तो मैं क्यों करूं अग्री?
जी। जो मुसलमान एग्री नहीं करता वो बेवकूफ़ है, इसलिए कि पूरे
तो वो कहेगा आप बेवकूफ हो, नहीं वो कहेगा आप बेवकूफ हो,
नहीं प्रूफ के साथ हम बात करें ना,
नहीं कौन सा प्रूफ है? तो वो भी प्रूफ ले आएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है, वो भी वही हदीस दिखा देंगे आपको और कहेंगे इसका मतलब ये नहीं है तो वो मतलब है।
यानी रूट वर्ड हदीस नहीं है, रूट वर्ड अरबिक का रूट वर्ड इंपॉर्टेंट है यहाँ पे
नहीं, रूट वर्ड की ही बातें कर रहे हैं ना, और उस दिन हमारी यही बात हो रही थी तर्जुमे की, जो आप बात कर रहे हैं कि तर्जुमा तर्जुमा, पहली बात तो ये पहली बात ये देखिए कि इस्लाम जो है ना वो सिर्फ अरबिक में आया था।
जी। तर्जुमे में फॉल्ट है मैं मानता हूँ इसको। जी
उस दिन आप इसी चीज पे आर्ग्यू कर रहे थे। अब जिन लोगों ने ट्रांसलेशन की है वो क्या आपको लगता है बिल्कुल ही गए गए गुजरे लोग थे जिनके पास कोई तालीम ही नहीं थी जिन्होंने ये करी है?
जी। अगर बड़े से बड़ा आलिम भी, स्कॉलर भी गलती कर सकता है, ये वहाँ पे ऑप्शन है।
तो मेरा मकसद वही है ना, आप क्यों नहीं उनको दिखाते कि आपने गलती की है? आप मुझे आके बता रहे हैं, मुझे आके बताने से कुछ नहीं होगा।
आपको आप ही को नहीं बताया मैं, बात पे से अगर बात आई तो जनाब बता रहा हूँ मैं, ऐसा।
आप जिसने तर्जुमा किया है उसके पास जाएं और उससे कि तुमने गलत तर्जुमा किया है, ठीक है?
हम्म। हाँ बिल्कुल, ये तो आप बिल्कुल सही, आपकी बात बिल्कुल सही, 100% सही है।
तो और उनसे कहें कि ये तर्जुमा गूगल पे जो है ये आप ठीक करो।
मैं इससे एग्री हूँ, एग्री करता हूँ।
हाँ, तो फिर आप वो करें ना, क्योंकि हमें तो नहीं लग रहा।
जी, आपकी बात।
आप वहां जाइए, उन तर्जुमे वालों से बोलें कि आप लोगों ने पूरे कुरान का तर्जुमा जो है बहुत गलत किया है और हम चाहते हैं कि इसको सही करें आप।
हाँ,
और फिर जब वो सही हो जाएगा ना तो फिर हम नहीं बोलेंगे।
लेकिन यहाँ पे कोई ऐसे बहुत से सारे सेक्ट्स हैं जो जानते बूझते कुरान के तर्जुमे को गलत करना चाह रहे हैं,
कौन?
जैसा कि कादियानी है, बहाई हैं, इस्माइली हैं, यानी बहुत से सेक्ट्स हैं।
अरे ये आप लोगों को पता नहीं क्यों इतना वो है कि बस इस्लाम के पीछे सब लोग हाथ धो के पड़ गए हैं और इस्लाम को खतरा है और इसके ऊपर ही लोग बस चढ़े हुए हैं। नहीं, nobody cares to be honest, मैं आपको बता रही हूँ, nobody cares।
जी।
हम वही बोल रहे हैं जो आपके उसमें लिखा हुआ है। अब आप उसको जो भी कर लो। मैं बताऊं कुरान की प्रॉब्लम क्या है। कुरान एक ऐसी बुक है जिसमें चीजें ऐसे लिखी गई हैं कि आप उसको किसी तरह से भी इंटरप्रेट कर लो, राइट?
हम्म, जी।
जो ये मौलवी हमेशा कहते हैं ना, आप सही कॉन्टेक्स्ट में नहीं पढ़ रही हैं, क्योंकि उसका कॉन्टेक्स्ट 10,000 चीजों में निकल सकता है, right? It can be this, it could be this, और it could be something else। कोई एक चीज ऐसी नहीं लिखी हुई है कि जिसपे 100% श्योर हो कुरान कि नहीं ये ऐसे है तो ऐसे ही होगा। नहीं, उसी एक आयत की 10,000 मीनिंग निकल सकती हैं। So that's what it is। आपके कुरान में कोई चीज सॉलिड ऐसी है नहीं, बस उसका वही है कॉन्टेक्स्ट, किसी भी कॉन्टेक्स्ट में ले लो आप, जिसको जिसकी मर्जी जिस कॉन्टेक्स्ट में लेना है वो लेता है, अपनी मर्जी की वजह से, अपने फायदे की वजह से वो उसको वैसे यूज करता है। तो चले,
तो कुरान का जो जना टर्मिनोलॉजी है, वो टर्मिनोलॉजी जब तक नहीं समझा कुरान नहीं समझ सकता। और बहुत से बड़े से बड़े आलिम हैं जो अभी तक भी तकवा टर्मिनोलॉजी के माने ही नहीं बता सकते आज तक।
तो फिर अगर नहीं समझ सकते हैं तो फिर इस्लाम क्यों कबूल करें लोग? ऐसी कॉम्प्लिकेटेड रिलीजन जिसको एक बंदा समझ नहीं सकता, मगर आप कहते हो कि उसको मान लो।
हाँ।
इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों बनाई खुदा ने चीज कि जो एक,
मान मान लो वो बंदा कहता है, मान लो वो बंदा कह सकता है जो तस्दीक, जो वेरीफाई करा है, कंफर्म किया है, कॉन्फिडेंट हो गया है, वो बंदा कह सकता है।
तो फिर उसी को मुसलमान होना चाहिए ना। पूरी दुनिया में जो, यानी Pakistan में देखिए, लोगों को पढ़ना नहीं आता है, लोगों को तो अलिफ बे नहीं पढ़नी आती, और इंडिया में भी काफी सारे लोगों को नहीं पढ़ना आता है।
हाँ, तो बिल्कुल, तो वो नाम का मुसलमान है।
तो आप मुझे ये बता दें कि वो लोग जिनको पढ़ना नहीं आता मगर वो इस्लाम के पीछे अपनी जान देने के लिए तैयार हैं, ऐसा मजहब इतना कॉम्प्लिकेटेड, इतना कॉम्प्लिकेटेड कि सिर्फ वो कौन समझा सकता है आपको? जाहिल मौलवी जो एक गांव में बैठा है, जिसने एक ग्रेड भी नहीं पास किया, वो आपको समझा देगा कि क्या है उसके अंदर, है ना?
<laughs> नहीं, वो बात मैं मानता हूँ, वो बात मैं मानता हूँ।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, वो बात है, वो उससे पढ़ो जिसने कुछ नहीं पढ़ा, जिसको पता ही नहीं साइंटिस्ट होता क्या है।
मौलवी, हाँ, साइंटिस्ट, आप साइंटिस्ट की बात कर रहे हैं तो जो ना ये एक्चुअली ये साइंस जो ना 1833 में सबसे पहली बार यूज़ किया गया, ये साइंटिस्ट या साइंस लफ्ज़ जी।
जी।
तो उससे पहले यानी कि 8th 9th century में ही हाउस ऑफ विजडम, बैतुल हिकमा के नाम से इराक़ में, स्पेन में क़ुर्तुबा यूनिवर्सिटी, यानी कि उलूम को मुसलमानों ने हर जगह फैला दिया है।
अच्छा, तो आप लोगों ने अभी तक कोई चीज इजाद क्यों नहीं की है?
अलजबर वल मुकाबिला, अलजबर, हाँ ईजाद किया है बोले ना, अलजबर अलजबर वल मुकाबिला, तो मैथमेटिकल एक ब्रांच ऑफ स्टडी है अलजबरा, तो वो अल ख़वारिज़मी का बनाया हुआ है अलजबर वल मुकाबिला।
मुझे बताइए, मुसलमानों ने क्या इजाद कर लिया? क्या क्या इजाद किया? हम्म। चलो,
तो अब मैथमेटिक्स की,
मुझे लगता है इस्लाम ने चीजें इजाद की थी, फिर बाकी सारी जो रह गई थी ना वो हिंदूज आए थे, फिर उन्होंने कर ली थी।
हाँ,
बाकी ये जो आजकल ये लोग हैं ये तो बिल्कुल बेकार हैं, पता नहीं।
इब्ने हैशम जो ना फादर ऑफ ऑप्टिक्स है, father of optics, laws of reflection, refraction.
अच्छा, तो फिर क्या हो गया, फिर क्या हो गया बाद में क्या हुआ फिर आप उसके बाद तो फिर आप लोग सिर्फ जिहादी इजाद करते आए हो उसके बाद से तो।
तो मंगोलों ने पॉलिटिकल, हाँ, तो मुसलमानों का फॉल हुआ ना 1258 में मंगोलों ने जब बगदाद पर हमला किया तो उनके जो ना सारी किताबों को पानी में बहा दिया, पूरी जो ना विजडम को, हिकमत को यानी कि बर्बाद कर दिया उससे पहले।
अच्छा,
लेकिन वो से ट्रांसलेशन हो चुके,
और उससे पहले जो मुसलमान बर्बाद कर रहे थे दूसरों की चीजें। हाँ,
नहीं, वो से ट्रांसलेशन हो गए।
नहीं नहीं, वहां आप मुझे बताइए, उससे पहले जो मुसलमान डिस्ट्रॉय कर रहे थे दूसरों की चीजें, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
ये गनीमत है।
मुसलमानों ने भी तो बड़े टेम्पल्स गिराए, बुत गिराए, और बहुत सारी इन लोगों ने भी किताबें जलाई, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
टेम्पल्स, टेम्पल्स किसने गिराए?
हाँ, मुसलमानों ने बहुत सारे टेम्पल्स तोड़े, आज तक तोड़ रहे हैं।
चलिए, नहीं, मुसलमानों ने गिराए, मुसलमानों ने गिराए, लेकिन एक मुसलमान जिसका नाम और वो जिस दिन वो गिराया वो डे और वो हिस्ट्री, वो टाइम और ईयर बताइए।
चलिए, इस तरह कहा जाता है मुसलमानों ने गिराया, अकबर ने गिराया और औरंगजेब ने गिराया, लेकिन कोई पॉइंट ऑफ टाइम नहीं बोल सकता हिस्ट्री का कि फला दिन।
बहुत सारे लोगों ने गिराए हैं। तो किसने गिराए? अभी बताती हूँ मैं आपको। पिछले साल ही एक बुत निकला था बुधा का Pakistan में, तो उसको जाहिलों की तरह तोड़ तोड़ के उसको वहीं पे तोड़ दिया।
आज भी पिरामिड जो ना वैसे के वैसे अपनी जगह कायम है।
पिरामिड्स की बात नहीं हो रही है, पिरामिड्स किस कहाँ पर है? पिरामिड्स बुत नहीं है, pyramid is something else. Temples तोड़े हैं आप लोगों ने, आप लोगों ने बुक्स जलाई हैं।
और पेट्रा
ना ना ना, आप यहाँ पर आकर पता नहीं कौन सा, आप या तो आप किसी पैरेलल यूनिवर्स में रह रहे हैं, आप रह ही नहीं रहे उसमें, क्योंकि आप जो है हर चीज को डिनाई करते रहते हो।
में नहीं, मैं मानता हूँ आपकी बात, आज जो कुछ टेम्पल्स तोड़ रहे हैं आज, लेकिन हिस्ट्री की बात चल रही ना, हिस्ट्री की बात चल रही है।
आज नहीं तोड़े हैं, पहले भी तोड़े हैं। History has been removed by मुसलमान। अब आप मानो उसको या नहीं मानो, it's not my fault, मगर जो चीज है वो है।